तो भाई, जिन साथ ही ओगो जिन भाई होगो, AC और कूलर के नीचे पढ़ के ये लगता है कि हमारे लाइफ से बोरिंग और हमारे लाइफ से खराब किसी की लाइफ नहीं है, जो ये सोचते हैं कि पढ़ाई को छोड़ कर मैं बाकी सबी चीज़ कर सकता हूँ, खेती कर आजेगा टाइमिंग हो रखा है और ये धान के खेत में सप्रे मारी जा रही है ये दो मजदूरी है ठीक है तो इस तप्ति दुपैरी में ये लगे हुए है आज सुबह से मैंने इनसे पूछा कि भाई कितने किले तक सप्रे मार देते हो ये पूरा पानी बरा हुआ देखे धान के केत में पूरा मतलब पानी बरा हुआ है और इसमें चलके पूरे किले में इनको सप्रे मार नहीं होती है तो मैंने पूछा कि भाई कि कितने किल्ले में सप्रे मार देते हो दिन में तो इन्होंने बताया कि 20 किल्ले में सप्रे मार देते हैं पूरे दिन पूरा दिन में जो हम 20 किल्ले पूरे कर देते हैं तो आज कितने किल्युप में सपरे और मारनी रहगी और भी यहां से जाने के बाद में हितना और करने हैं इसी अरिया मराना का शाम में कितने बज़े तक करते हो भाई लोग साथ बज़े तक और सुबह कितने बज़े स्टार्ट कर देते हो नो बज़े से खाना फिर एक ही टाइम सुबह तो भाई देखो अभी मैंने टैंक की उठवाई है पानी भर के दस से बारा लिटर के आसपास इसमें टैंके में पानी होगा और इसको लेके पूरे खेत में गुमना आप समझ रहे हैं इतनी गर्मी में तो रोज मर्रा की जिन्दिगी के लिए भाई इनके पास में ना इस मज़दूरी के अलावा और कुछ रास्ता भी नहीं है ठीक है इनक काईसी में बचताता है इनसे यही होता है तो यही करते हैं बट मैं आप सभी को मोटिवेट करने के लिए यह वीडियो बनाया हूं कि मेरे दोस्त मेरे जो भाई मेरे साथी हैं जो यह बोलते हैं कि भाई हमसे लाइबरेरी में बेटके पढ़ाई नहीं हो रही हमारा पढ़ किस टाइम पर क्या खेत में काम हो जाए और अब ही जैसे जो आप स्टुडेंट के लाइफ जी रहे हैं जो पढ़ाई की जो लाइफ है आपके उपर कोई बर्डन नहीं है सिर्फ और सिर्फ एक ही काम आपका पढ़ाई करना ठीक है तो अगर वो काम भी अगर आप नहीं कर पा रहे हैं अप ये सुच रहे हैं कि ये काम करना बर्डन है ये बहुत हार्ड है तो भई हार्ड मैंने आपके आज दिखा दिया हा काम हार्ड इस काम को बोलते हैं पसिने से लटपत हो जाता है इनसान इस कड़ी धूप में दोपेरी की ये दूब है ना एक दिन अगर आपको किसी भी दिन अगर आपको ये हो जाए कि बस बहुत वा मेर से पढ़ाई नहीं हो रही है और मैं पढ़ाई नहीं गर पाऊंगा एक दिन मजदूरी का ध्याडी का खेते में काम करके देखना आपको जिंदिकी की सारे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद दोस्तों